जो अंत और प्रारंध है, हर युग का वो आरंब है ब्रम्हान जिसमें है रचान संसार जिसमें है बसान ये कथा देवक नंद की जब इस प्रतवी पर बाल हत्या करते हैं तो मुझसे बर्दास नहीं होता पहले तो हम ये कहते थे कि बाहरवालों पर विश्वास मत करो आज तो हम ये भी नहीं कह सकते कि बाहरवालों पर विश्वास मत करो क्योंकि आज तो अपनों पे भी विश्वास करने का वक्त है क्या जरा बताईए है एक मामा ने ऐसा कर दिया एक बाप ने ऐसा कर दिया एक बाप ने ऐसा कर दिया ये सुनने को मिल गया ये कल्यों कि अंतिम चरण में होना चाहिए था वो यहीं हो गया अभी से एक बच्ची अभी आई मेरे पास में वो कहती है कि आप कथा में कहते हो माराज अपने माबाप पे अपने गुरु पे अपने भगवान पे भरुसा करो मेरी मा मुझे बच्पन में छोड़ के चली गई और हम में अपने बाप पे भिश्वास कर नहीं सकती मैंने का आगे मत कहना बेटा मेरे कान सुन नहीं पाएंगे रोब पड़ी स्वात को कहेंगे ऐसे जलादों का क्या करेंगे जो पहले तो कहते थे कि बाहर वालों से साबधान अब तो यह पता ही नहीं कि अपना कौन है यह इतनी चरित्र हिंता कहां से आ गई यह जो मॉडन मॉडन चिलाते न समाज को दूसित करने में जो लगे हुए यह वहां से इतनी मॉडनेस आई है जहां बेटी को बेटी नहीं रहने दिया जहां बेहन को बेहन नहीं रहने दिया इनकी बात छोड़ो साब माएं भी काल बन जाती है जब बेटी गर्व में आते है मैं आपसे जानना चाहता हूँ कौन-कौन चाहता है हमारे गर में सरस्वती का बास हो कौन-कौन चाहता है मेरे घर में लक्षमी का बास हो कौन-कौन चाहता है मेरे घर में अनपूर्णा का बास हो जो जो चाहते हाथ उपर करो सब चाहते पक्का अनपूर्णा कौन है लक्षमी कौन है सरश्वती कौन है कौन है ये ये सब कौन है ये सब कन्या है यह सब इस्त्रिय हैं अगर घर में गर में एक बेटी मार दी जाएगी तो यह कैसे आएंगे हमारे घर में कोक में जब बेटी मारी जाती है न माई डियर तेरे घर की लक्षमी समाप्त हो जाती है उस समय परवार में से सदबुद्धी चली जाती है उस बाक इसलिए इस महापाप को करने से बचिये हैं हमारी भारत की सरकार पहली सरकार ऐसी है जो कहती है बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ लेकिन उसमें एक और अक्षर में हमेशा कहता हूं बेटों को संसकारी बनाओ तो बेटी पढ़ेंगी और तो बेटी बचेंगी जब बेटे संसकारी होंगे तो बचेंगे जी सर्च करें ट्वीटर वर पुझ्य महराची को dn-thakur-g फालो करें